हलो दोस्तों तो स्वागत है आप सब का हमारी यूट्यूब चैनल कॉम्पेटिशन दुनिया वित अमन में और मैं आगे बढ़ने से पहले बता दू दोस्तों कि ये वीडियो आपके लिए कुछ खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आपको जांकारी मिलेगी लेटिस्ट वेकंसी की वोक इन इंटरव्य है दोस्तों जहारखन में ही ये वेकंसे निकली है तो क्या है पूरी बात आपको बदा दू कहीं आपको ये नोटिस नहीं मिलेगा आप मेरे description से भी pdf इस notice की application form भी download कर सकते हो तो ये दोस्तों है government और जार्खन ruler development department का जो कि जार्खन state livelihood promotion society का एक project है project के अंतर का vacancy निकली है और pay scale भी बहुत अथी है 35,000 सारी बाते मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो पूरा देखना बने रहो वीडियो के साथ और हाँ दोस्तों अगर आपने follow नहीं कि आने कैडमी पे तो follow कर लो क्योंकि यहां पे सारे jobs related और जो भी चीजें होती है उन सब के हम लोग practicals करते हैं और साथ में आपको यहां free notes मिलती है तो अभी download करवाने कैडमी अगर आपको मुझसे बात करना हो call पे कोई भी सवाल पूछना हो किसी भी परिक्षा से related आप download कर सकते हो play store से call me for app और वहां search कर सकते हो competition दुनिया competition दुनिया हमारा नाम है आप search करके हमें call कर सकते हो चलिए बात करते हैं हम अपने वेकेंसी की और तो क्या क्या इसमें हमारी डीटेल्स हैं तो government of जारकन डूलरी इसके वेकेंसी है दोस्तों इसके अंदर कर आपको जो वेकेंसी आज हैं वो है एक consultant अच्वी ए रिजनल लेवल के दूसरे consultant है positioning या place जो होगा वो रिजनल और इनको भी DMMU पे मिलेगा बांकी देखा जाए तो category C के post है पहली वाले वेकेंसी की पांच post हैं दूसरे में 13 post है और वेकेंसी की जो date है मतलब आपको एक ही इसी दिन पता चल जागा live interview के interview के माद्यम से selection होगा आपका और ये भी जार्खन में center रहेगा तो और ये अच्छी बात है ये तीद नवंबर 2018 जो कि Friday का दिन है इस दिन ही आपका walking interview होगा इसमें जो registration charge है जो सुने एक भी रुपए नहीं है फिरी है रिजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है वह आप देख सकते हैं यहां पर जो डेट है selection का वह है दोस्तों 30 November का जो registration का टाइम होगा वह सुबह 9 से 11 के बीच होगा सीधा center पर आपको जाना है वहाँ पर 9 से 11 के बीच आपने register कर सकते हैं और रिपोर्टिंग टाइम जो है वह registration का वह 9 से 11 है उसके बाद जाने पर आपकी कोई भी मदद नहीं की जाएगी और आपका registration नहीं लिया जाएगा उसके बाद यह जगा की बात करें अगर जाना कहा है तो इस एकली जगा का नम आवे दोस्तों वह सब्त्रीसी सेवा भवन नियर सत्रंजी ब्रीज ठीक है टीपु दाना यह तुपु दाना जो भी आप बोल सकते राची में तो बिसीकली सब्तिरिसी सेवा भवन तुपु दाना आपको जाना है यहीं पर आपकी सारी आगे की प्र लिया जाएगा 25,000 से लेके 35,000 पर मन ठीक है और यह पोस्ट जो है वो contract basis पर लिया जा रहा है भी 6 महिने के contract पर फिर भागे की जैसे project condition होगी उसे हिसाब से आपको किया जाएगा और qualification जो है वो four year full time graduate diploma degree agriculture allied science horticulture degree business वगेरा इन समय होना चाहिए पहली वाली पोस्ट के लिए experience जो मांगा जा रहा है वो है minimum three years of post qualification starting after successful इसमें आपको NGO project वगेरा के साथ आपने काम किया हो तो यह qualification मांगा जा रहा है आप डेरेक्ट इसकी साथ से अपनी qualification के साथ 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 आप जा सकते हैं और skill में जो यह requirement मांग रहा है वो है क्या computer skill basic computer knowledge चलानी आनी चाहिए ठीक है खास करके Microsoft office की बात कर रहा है language skill language आपको written और oral in both English Hindi अच्छे से आप बोल भी लो और भी सको English Hindi वह सी language में भी आपको यह जो प्रॉपर्टी वो चाहिए अजर स्किल्स और knowledge में basic government functioning government system की क्या प्रकिद है कैसे functioning होती है यह सब की जानकारी होनी चाहिए तो और फीस कितनी है कितनी payment है वह समय ने बता दिया आपको तो आप जा सकते हो तीस नॉइंबर को और अगर आप यह eligibility criteria fulfill करते हो तो आप इस frequency में बैठ सकते हो तो आसा करना हो दोस्तों वीडियो पसंद आएगा और भी न सब्सक्राइब किये कहीं मत जाना इस तरह के important update and news हमारे चैनल पर मिलती रहती है आपको और PDF डावलोड करना हो तो आप description में चेक कर सकते हो वीडियो देखने के लिए आपका तहद दिलसे धन्यवाद